अच्छ हम दो पाउच बनाएंगे यह अमने फाब्रिक लिया है इसका मेजरमेंट है साढ़े दस से गैरा इंज और साढ़े छे इंज का है हमें 10 इंज बाए छे इंज का पीस हमें कट करना है यह हमने अस्तर के लिए नौन ओविन लिया इसके उपर हमने फोम रखा है और इस के उपर हम पहले quilt करेंगे ऐसे और ऐसे आप cross भी कर सकते हैं ऐसे हमने इसके उपर quilt किया है और एक हमने fabric का पिस लिया है और ये cotton का fabric है जिसके हम dress वगड़ा बनाते हैं ये 2.5 inches और 2 inch 2 inch बाइ 2.5 inch का ये हमने fabric लिया है ये 2.5 inches के side है हम ऐसे fold करेंगे यहाँ से fold करेंगे और यहाँ से fold करेंगे यहाँ एक सिलाई करेंगे यहाँ एक सिलाई करेंगे और ये हमने 2.5 inches के side है ऐसे हमने ये strip बनाई है इसके बाद ये piece हम लेंगे और इसे के side का हमने ये अस्तर लिया है और इसका measurement है 10 inches by change 10 by 6 का एक quilted piece लिया है और same size का एक अस्तर का piece लिया है और 6 inches के हमने z पर ली है 6 inches की सीधी side हम यहां जोडेंगे और इसके पीछे हम अस्तर जोडेंगे सिलाई करेंगे यहां हमने सिलाई की इसके बाद हम यह जिप separate करेंगे ऐसे ही हम यह जिप यहां रखेंगे इसके उपर यह अस्तर का piece और यहां हम सिलाई करेंगे ऐसे हमने दोनों side में सिलाई की इसके बाद हम सीधी side करेंगे ऐसे यहां हम top stitch करेंगे ऐसे यहाँ टॉप स्टीच करेंगे यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे इसे हमने टॉप स्टीच किया इसके बाद हम रनर लेंगे और यहाँ से हम रनर डालेंगे और रनर डालने के बाद हमें ऐसे लॉक करना है इसे हमने यहाँ से रनर डाला करना है और ये जो मार्क है इसके उपर हम ये जिप रखेंगे और यहां हम सिलाई करेंगे ये सिलाई होने के बाद हमने ये एक पाइपिन के लिए स्ट्रिप ली है इसको हम ऐसे जोड़ेंगे सिलाई करेंगे और उल्टी साइड में करके हमें फोल्ड करके इसको पर पाइप इन करना है ऐसे हमने पाइप इन की है पाइप इन होने के बाद हम हमने जो स्ट्रिप बनाए थी इसके अंदर हम ये डी रिंग के अंदर ये स्ट्रिप डालेंगे इसे और यह हमें यहां एक साइड में हमने लॉक किया है यहां हम जोडेंगे इसके नीचे हम जोड देंगे ऐसे हमने यह स्ट्रिप जोइन की है स्ट्रिप जोडने के बाद अगर एक्स्ट्रा बाहर यह स्ट्रिप है तो हम पहले कट करेंगे और इसके बाद हम यह जीपर ऐसे रखेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे सिलाई होने के बाद हम इसी तरह से यह पाइपिन करना है SM ने यहाँ पाइपिन की है इसके बाद हम सीधी साइड करेंगे SM यह पाउच तयार हुआ है इसके बाद हम और एक फाब्रिक लेंगे यह हमने डबल फाब्रिक लिया है आप चाहे तो कट भी कर सकते हैं इसके अंदर हमने यह फोम डाला है इसको हम सिंटर से फोल्ड करेंगे इसका मेजर्मेंट यह 11 इंच बाइ साड़े चेंज तक है 12 इंच बाइ साड़े चेंज तक है इसके अंदर हम यह फोम डालेंगे इसे रखेंगे और इसके उपर हम पेले क्विल्ड करेंगे आप क्रॉस में भी क्विल्ड कर सकते हैं इसके बाद हम इसके उपर कटिंग करेंगे इसे हम कटिंग करेंगे यह हमने एक कुल्टेड पीस बनाया है इसका मेजर्मेंट है 10 इंच इस बाइ साड़े पाच इंच दस इंच बाई साड़े पाच इंच का ये कुल्टेड पीस हमने लिया है और इसके साथ हमने एक प्लास्टिक की शीटली है इसका मेजरमेंट है साड़े आठ इंच बाई साड़े पाच इंच साड़े आठ बाई साड़े पाच की एक प्लास्टिक शीटली है और यह हमने पेलक्रो लिया है ये हारड साइड हम यहा जोडेंगे ये प्लास्टिक के उपर इतनी स्पेस हम छोडेंगे 3 फोर्थ इंजिस तख हम छोडेंगे और यहा हम ये जोडेंगे ऐसे ऐसे हमने ये उपर की साइड में hard side joint की है ये हम ऐसे रखेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे ये तीन साइड में हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे इसके बाद हम यहाँ से देड़ इंच का मार करेंगे यहाँ से देड़ इंच का मार करेंगे और इसके उपर हमें यहाँ से ऐसे कटिंग करना है क्रॉस में कटिंग करेंगे ऐसे है इसके बाद हम पाइपिन लेंगे आप फाबरिक की भी पाइपिन ले सकते हैं यह हमने तयार पाइपिन ली है इसको हम ऐसे पूरे राउन में यहाँ से यहाँ तक जोड़ देंगे चारो साइड ऐसे हमने चारो साइड से पाइपिन की और यह पाइपिन होने के बाद हमने यह उपर की साइड लेना है यह हम यहाँ से यहाँ जोड़ेंगे स्केट सेंटर में हमें जोड़ना है ऐसे उपर से हम वाइड कलर का थ्रेड लेंगे और नीचे हम रेड कलर का लेंगे ऐसे हमने उपर की साइड जॉइन की तो यह बंद हो जाएगा इसे इसमें हम ऐसे जविलरी रख सकते हैं और ये हमने क्या किया हुआ पीस लिया है यहां आप NURLOWER भी ले सकते हैं COILARFUL NURLOWER आते हैं वो भी आप इसमें ले सकते हैं इसे बना कर आप किसी को GIFT भी दे सकते हैं और इसमें ऐसे YORRINGS भी रख सकते हैं या कॉइन पाउच ऐसा भी यूज कर सकते हैं